अगर आपको आपको आपकी कभूतर बाजी से रिलेटिड तो काफी दिनों बाद आपका भाई फिट से आ चुका है आपके लिए एक वीडियो लेकर अगर आपका कभूतर सुस्त हो जाता है तो आप उसका इलाज कैसे कर सकते हैं ठीक है हाला कि मैंने इस टॉपिक पर काफी वीडियो बना रखी और आपको यूटूब पर काफी वीडियो मिल जाएंगी ठीक है आपको उनसे काम चलाना तो आप उनसे भी चला सकते हो वरना कि आपको बता हूं कि कोई भी बिमारी की शुरुवात जब होती है ना मतलब कोई सा भी जान वरो कभूतर यह कहीं नहीं कह रहा है और वैसे कभूतरों की भी ले लो मतलब दुनिया भर में जितने कभूतर बाज है वो आधे तो इसी चीज से परिसान रहते कि भाई मेरे कभूतर सुष्टोर है तो मैं क्या करूं और आपको इ Voiceover कोई भी कभूतर में भीमारी बॐता करा शुट है और उसके बदातन के मारी होता है थलुज हूं कि लिउड़ा सा ''व का Chinese कि मैं फैसे का फिर का नी। कर रहा है वाइट कलर की बीटे कर रहा है तो आप उसका इलाज कैसे कर सकते हैं बाकी मैं आपको एक चीज और बता दूं कि अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब कर ले ना काफी सारे भाई लोग है जो वीडियो देखते हैं पूरा पूरा लुफ तुठाते मेरी वीडियो अगर भीमार है तो ठीक हो जाएंगे तो बिना गिस देडिके यह देखो भाई इसके उपर मैंने पहले ही अल्रेटी एक दो वीडियो बना रखे आपको उन वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और यहां पर आई बटन में भी देखो यह आ रहा लिंक तो यह वीडियो भी आप लोग जाके देख सकते हैं एक दू साल पुराणी है पता नहीं कितने साल पुराणी है ठीक है तो पुराणी वीडियो आपके नजरों में आएंगी नी फिर से मैंने वापस बनाए और क्या पता काफी लोग को पता भी ना वैसे तो जादार लोग को कबूतर बाजो को ठीक है और पोल्ट्री में भी यह चीज़े काफी यूज होती है तो भाई यह है टेट्रा साइक्लीन पाउडर ठीक है यह देखो और काफी लोगों के जगे पे ना जहां काफी लोग रहते हैं वहां अवैलेबल नहीं हो पाता है ठीक है तो वैसे तो जा होगे कि अपना आपका कबूतर दाना पानी घाएगा और एक साइड में और बैठा आठीक है ना Azra के काफी इसे होते ऐना ही काते बीचान थीज़े विफज पाते हो क्बूतर तो आपको करना कुछ नहीं, टैंसन नहीं लेनी, ठीक है, आपको फैकेट ले लेना है, ठीक है, और इसमें से बस आपको एक चुटकी निकालना है, इतना सा, बस आपको हलका सा एक चुटकी लेना इसे, और आपको कबूतर का मुझ खोल के उसके मुझ में डाल देना है, ठीक कुछ बीमार कबूतर कुछ बीमार कबूतर है पिल्कुल फिट कबूतर है मैं आपको एक चीज और बता देता हूं कि यह जो पाउडर है ना सिर्फ ऐसा नहीं है कि आप सुस्त कबूतर को दे सकते हो ठीक है आप ऐसे भी अपने कबूतरों को गोल के पाउडर पिला सकते हो मैंने इसके पर वीडियो बना रखी अगर आपके पास 50-60 कबूतर है ठीक है तो 2-3 लीटर पान में मतलब जितना भी आपका प्याला है बड़ा वाला प्याला है तो एक चमज डाल देना उसके अंदर चोटा वाला प्याला है तो आदा चमज डाल सकते हो ठीक है और आप घोल के अपने कबूतरों को आप दे सकते हो हफते में एक दो बार अपना आराम से पिला सकते हो यह भी पिला सकते हो बूटोन भी पिला सकते हो ठीक है विमरल भी पिला सकते हो काफी चारी चीज़ा है पिलाने के लिए ठीक है तो यह भी अपना आप पिला सकते हो आप इसका रेड में बता देता हूँ आपको कितने रुपे का आपको मिल जाएगा इसकी अगर आप यह अपने कभूतर को देते हो ठीक है बहुत मस्ट चीज है जो मुर्गेवाज लोग होते हैं मतलब पॉल्ट्री फार्म वाले वह भी से देते हैं ठीक है देख लो इस पे लिखा हुआ है क्या-क्या अगर आपको चीज यह बता दी आप नॉर्मली खरीद के रख लो अगर आपका कभूतर भीमार हो चाहे ना हो आप किसी भी का उतर को दे सकते हो देखो यह इसको भीमारी भीमारी कुछ निया आप इसे देदो इसे कोई दिक्कत ने होगी ठीक है जबकि और इसका पेट मस्त हो जाएगा तो अभी मैं इसको देता हूं वाई कैमरा थोड़ा पकड़ो तो इसे हम फार्ड लेते हैं ठीक अगेगा मिल्क पाउडर की तरह लेकिन यह मिल्क पाउडर है नहीं ठीक है तो इसे पकड़ो वैसे ऐसे करके पकड़ो थोड़ा उपर और कैमरे पर उंगली मट डालना भाई जादा ले लिए मैं तो हाथ में पानी यह दो पानी यह दो यहाँ पर इसमें बागी गए सब्सक्राइब लेना ना इसको कोई का पूटर आपका सुस्त हो ना भाई कैसे भी बीमारी में हो बस आपको यह इसको एक चुटकी लेना ठीक है और देखो यह कपूतर प्रक्तिया आपको एक चुटकी लेना और पाइस ले गया हूं थोड़ा जूँरा बम में पूरा पाउडर भर दिया है अब कपूतर में फ्रोट चोड़ दो तो उपर देखाओ तो देखो कबूतर जो है उपर जाके पैड़िए ठीक है आप अपने कबूतरों खिला दो अगर पानी पी सकता तो अपने खिला के छोड़ों चीदा पानी पी के अपने आप लॉफ्ट में चले जाए अगले दिन आप कबूतर बिल्कुल फिट मिलेगा ठ और दिन में तीन बार दोगे तो और बढ़िया रहेगा ठीक है अगर आपके पास टाइम रहता है तो आप सुबह दे दो फिर दुपएर में दे दो फिर सामा में दे दो या तो आप ऐसा भी कर सकते हो कि जहां भी आप बिमार कबूतर रखते हो जो प्याला होगता बिमार क कि आपको वीडियो पसंद आई होगी हाला कि काफी सारी वीडियो आपको मिल जाएगी सुस्त कभूतर के इलाज के उपर यूटूब पे आप वह भी देख सकते हो जाएगे परसी तो यही मेरे को एक वीडियो बनानी थी तो मैंने बना दी उम्मीद करूँ हो कि आपको वीड पाओवज भाइयो कि हेल्प करा करो किसी कभूत बीमार वगएरा होता तो इसको दोनाई बता जी अगरो ठीक है तो यही थी एच की वीडियो लाइक से सब्सक्राइब शब कर देना ठीक है शेर कर देना सारे जोड़ा सारे इस तो यह मीदियो में आपको पता लग बदेन तो दोस्तों देखो जैसे कि मैं आपको बता देता हूँ जैसे कि देखो मेरे पे इस वाले लॉफ्ट में होंगे 45-45 कबूतर होगे तो आपको कितना आइस के इन डालना है आप ऐसे भी डाल सकते हो अंदाज से यह तो इस टाइम निकाला जो था मैं तरी भैस की ज्यादा गि दुरों को पिला सकते हो ठीक है कोई दिक्कत नहीं होगी से